आइए आज हम लोग जानते हैं कि डॉग्स के लिए प्राथमिक चिकित्सा। अक्सर क्या होता है कि डॉग्स हो सकता है कि ऐसे समय में बीमार पड़ जाए जब कोई भी पशु चिकित्सक की सेवा आपके आसपास मौजूद ना हो, या फिर आप हो सकता है किसी सड़क के कुत्ते की मदद करना चाहते हैं लेकिन जानकारी नहीं है कि कैसे करें। बहुत सारे लोग फ़ोन करते हैं मुझे कि सड़क का कुत्ता है, डॉग है, स्ट्रे डॉग है, उसमें बहुत सारी कीड़े मकोड़े पड़े हुए हैं, <coughs> मैगॉट्स हो गए हैं, घाव भरा हुआ है, लेकिन इसका उपचार क्या करें, कैसे करें। आइए हम आपको कुछ ऐसे उपचार बताते हैं खास करके स्ट्रीट डॉग्स के लिए या फिर आपके अपने डॉग के लिए, जिसे बहुत ही सस्ती, बहुत ही सस्ते में उसका इलाज आप कर सकते हैं। बहुत ही इसके लिए बहुत कम ही उपकरणों की आवश्यकता होगी। तो आइए देखते हैं इसके लिए। लेकिन ये जो प्राथमिक चिकित्सा करने के लिए या जो चिकित्सा करने के लिए आपको कुछ वस्तुओं की आवश्यकता होगी, जिसे हम लोग कहते हैं प्राथमिक चिकित्सा किट। इसमें क्या-क्या चीज़ रहना चाहिए वो जान लेते हैं। इसमें होना चाहिए कैंची, चिमटा, चिमटा मतलब हो गया फोर्सेप जिसको कहते हैं अंग्रेजी में, थर्मामीटर, कुत्ते को बांधने के लिए चेन और कुत्ते का मुंह बांधने के लिए फीता जिसे मजल कहते हैं, और चिपकने वाला टेप, ये भी इजीली आपको मिल जाएगा किसी भी दवा दुकान में, गॉज, रुई और टॉर्च। ये सभी चीज़ जो है आप अपने प्राथमिक चिकित्सा किट ये आप घर पे भी रख सकते हैं अगर आप डॉग रखे हुए हैं तो ज़रूरत के समय में काम आएंगे। और कुछ दवाइयाँ रखनी पड़ेंगी जैसे बीटाडिन लोशन, नेबासल्फ या नियोस्पोरिन पाउडर और हाईमैक्स ऑइंटमेंट। हाईमैक्स ऑइंटमेंट को कहा गया है पशुओं के लिए चमत्कारी औषधि। और इसके अलावा तारपीन का तेल आप रख सकते हैं, टॉपिक्योर स्प्रे, नीम ऑयल और कुछ एंटीबायोटिक जैसे लिक्सन 600 मिलीग्राम टैबलेट या एनरोफ्लोक्सासिन टैबलेट या बायरोसिन टैबलेट ये आप रख सकते हैं। एविल टैबलेट, पेटमोसोल साबुन, एक्टो एक्टिक पाउडर या रिड, सल्फ़र पाउडर या कैम्फर पाउडर जिसे कहते हैं, कैम्फर पाउडर को तो जानते ही होंगे, तो वो सभी रख सकते हैं। अब आप अगर अपने सड़क में या कोई घाव वाला डॉग देखते हैं, प्राथमिक उपचार के लिए आप ऐसा कीजिए कि उस डॉग को पहले जो है ना घाव को साफ़ कीजिए। अगर साफ़ करना, अगर, अगर वो स्ट्रे डॉग है, सड़क का कुत्ता है, तब तो साफ़ करना हमेशा संभव नहीं होता है। तो उसके लिए क्या करेंगे हम लोग, उसके ऊपर एक स्प्रे छिड़क देंगे, जैसे कि टॉपिक्योर स्प्रे, उसको छिड़क देंगे। और यदि संभव हो वो करने के बाद बीटाडीन लोशन से उसे साफ, उस घाव को साफ कर देंगे, अगर वो डॉग आपसे परिचित है तो। अगर नहीं है तो टॉपिक्योर स्प्रे से स्प्रे करने के बाद हाईमेक्स लोशन उसके ऊपर में लगा सकते हैं। और उसे अगर एंटीबायोटिक कोई खिला देंगे दस दिन बीस दिन तक, तो वो घाव ठीक हो जाएगा। ठीक इसी तरह से अगर किसी डॉग में अगर देखते हैं कि काफ़ी सारा टिक्स है, माने कीड़ा, तो फिर आप जो है एक्टोडेक्स या रिड से उसे नहला सकते हैं या फिर एपीप्रो स्प्रे से उसे स्प्रे कर सकते हैं, तो टिक्स उसके शरीर से चला जाएगा। और अगर घाव को अगर सही ढंग से करना चाहेंगे, जैसे घाव में अगर समझिए पिल्लू हो गया, हो जाता है ना, कीड़ा निकलता है, तो फिर कैसे साफ़ करेंगे या कैसे उसे ट्रीटमेंट करेंगे? तो उसके लिए घाव को ट्रीटमेंट करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि बीटाडीन लोशन से साफ़ करना पड़ेगा, फिर नेवासल पाउडर या नियोस्पोरिन पाउडर को उस घाव में छिड़कना पड़ेगा, फिर हाईमैक्स घाव पर लगाएंगे तो वो जो है मक्खियाँ या फिर पिल्लू जो है उसके यहाँ से भाग जाएगा। यदि बहुत ज़्यादा पिल्लू है तब फिर लेकिन इससे नहीं होगा, हाईमैक्स क्रीम के साथ आपको तारपीन का तेल भी लगाना पड़ेगा। तारपीन का तेल लगाने से जो पिल्लू है वो वहाँ से चला जाएगा और घाव में, और हाईमैक्स तो चिपका हुआ रहेगा, तो फिर वो जो है वो घाव सही हो जाएगा या उसका हीलिंग हो जाएगा। उपचार के लिए क्या करेंगे, कोई भी डॉग का किसी का भी का कितना भी विश्वसनीय क्यों ना हो, जब आप उसका घाव साफ कर रहे हैं तब ज़रूर से उसका मुंह बांध दें मजल से।
कपड़े का किसी पदार्थ का लंबी पट्टी या नाड़ा या टेप उसके मुँह में बाँध सकते हैं। आप पट्टी को नाक के ऊपर रखेंगे, नीचे रखने से तो सरक जाएगा ना। आप पट्टी को कुत्ते की ठोड़ी के नीचे ले जाएँ और गांठ बाँध दें। पट्टी के दोनों सिरों के कान के पीछे ले जाएँ और कुत्ते के सिर पर एक बो बाँध दें। कुत्ते का मुँह केवल उपचार के लिए कुछ मिनटों के लिए बांधें। इससे कुत्ते के शरीर के तापमान में वृद्धि हो सकती है, लेकिन फिर भी कुछ देर के लिए ही कर सकते हैं ऐसा, तो उससे घबराने की कोई बात नहीं है। अब है कि बहुत तरह का शरीर में घाव वगैरह हो जाता है, त्वचा में स्किन डिजीज़ होता है, तो उसे कैसे घर में साफ़ करेंगे? उसके लिए क्या करेंगे कि चुटकी भर सल्फ़र डॉग के खाने में एक बार मिला देंगे, तो ऐसे भी जो है उसका उपचार हो सकता है। या नीम की गोली भी खिला सकते हैं, नीम। लेकिन अगर उसे मेंज या स्केबीज़ या फंगल इन्फेक्शन हो गया है तो फिर उसका इलाज कैसे करेंगे? तो उसके इलाज के लिए क्या कीजिए, पहले पेटमोसोल साबुन से नहलाएँ। यह हफ्ते में एक बार, नहीं तो दो बार। और उसके नहलाने के बाद एक्टोडेस एडेक्स या रिड एक लीटर पानी में एक चम्मच घोल कर शरीर पर लगाएँ। और उसके साथ साथ एंटीबायोटिक गोली भी दे सकते हैं, जैसे लिक्सन हुआ या फिर बायरोसिन। अगर डॉग बड़ा है तो लिक्सन 600 दें, अगर डॉग छोटा है तो लिक्सन 300 मिलीग्राम दें। और बायरोसिन भी दे सकते हैं, वो भी डेढ़ सौ मिलीग्राम और 50 मिलीग्राम के आ, के मात्रा में आता है। लेकिन एंटीबायोटिक देने से पहले अपने वेटरनेरियन से ज़रूर सलाह कर लें, या क्योंकि इस किस परिस्थिति में कौन सा एंटीबायोटिक देना चाहिए ये वेटरनेरियन ही सही बता सकता है। और इसके साथ साथ एविल ज़रूर से दें, क्योंकि एविल देने से उसकी खुजली के जो चक्कर है, खुजली उजली नहीं होता है। इसको, इस मिश्रण को बिल्लियों में कभी भी नहीं लगाएं। और अगर उसे फंगस इन्फेक्शन है तो करंज और ते का तेल भी लगा सकते हैं। और एक और उपचार है सल्फ़र पाउडर से, बहुत पुराना उपचार है ये। <coughs> सल्फ़र पाउडर और कर्पूर को बराबर मात्रा में अच्छी तरह से मिलाएँ। इसमें नारियल का तेल डालें और मिलाएँ और ध्यान रहे कि इसमें गांठें न पड़े और मिश्रण तरल गाढ़ा बने। यदि वो अधिक गाढ़ा या गांठ वाला होगा तो कुत्ते के शरीर से गिर जाएगा और अधिक तरल होगा तो ये शरीर में फैल जाएगा। तो मिश्रण को कुत्ते के सिर से पीठ की विपरीत दिशा में लगाएँ ताकि ये बालों की जड़ तक पहुँच सके। इसे न रगड़ें, केवल पर्याप्त परत ही लगाएँ। हर चार दिन में इस प्रक्रिया को दोहराएँ जब तक कुत्ता ठीक न हो। और अगर मेंज वगैरह हुआ है, लाल लाल चकता चकता हो गया है पूरे बॉडी में, तो फिर आप क्या करेंगे? तो वैसी स्थिति में आप जो है दो उपचार नंबर दो कर सकते हैं, जो कि करंज तेल और नीम के तेल को बराबर मात्रा में मिला लें, मिलाकर उसे कुत्ते डॉग के शरीर में पूरी तरह से लगाएँ। इससे भी फायदा होता है। लेकिन कुत्ता कभी-कभी असुविधा महसूस कर सकते हैं, क्योंकि गंध तो जो नीम का हुआ या फिर करंज का थोड़ा सा तो उतना अच्छा होता नहीं है, तो उसके मुंह ज़रूर से बांध दें। लेकिन अगर समझें कि अगर डॉग के शरीर से पस निकल रहा है या बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहा है, तो फिर आपको एक वेटनरी डॉक्टर से सलाह लेनी आवश्यक है। अब कुछ सामान्य बातें। पेट्स और कम्युनिटी पेट्स का एंटी रेबीज़ और डिस्टेम्पर के टीकों से वार्षिक टीकाकरण इन खतरनाक बीमारियों को दूर करने के लिए किया जाना चाहिए। डॉग के शरीर में कहीं भी पिस्सू या पिल्लू या चिचड़ हो गया है तो नोटिक्स पाउडर का उपयोग करें। अपने पेट्स के हर चार महीने में एक बार ज़रूर डीवर्म कर दें। इसके लिए Prazi plus, easy pet, Drontal plus, Alpha Nil ये सभी डॉग को दे सकते हैं। कुत्ते को गोली कैसे दे, इसके लिए सबसे सरल तरीका है गोली को बर्फ़ी, गुलाब जामुन या पनीर के बीच में रख दें। लेकिन सबसे अच्छा रहेगा चिकन के बीच में रखें, क्योंकि मीठा चीज़ हो सकता है कि उसके लिए हानिकारक हो, तो इसीलिए अच्छा होगा कि चिकन के बीच में रख के अगर वो खा ले तो वो सबसे सही रहेगा। डॉग का सामान्य तापमान 101.5 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, इससे अधिक होगा तो फीवर है, और एक सौ अंठानवे से नीचे जाएगा तो भी वो ख़राब चीज़ है, उससे हाइपोथर्मिया डेवलप कर सकता है।
अगर डॉग को कहीं भी चोट लगी हो या सूजन है तो उसे मेलोनेक्स दे सकते हैं। और मेलोनेक्स के लिए जो है मेलोनेक्स दे सकते हैं या कार्पोफेन दे सकते हैं। यहाँ लिखा हुआ है भोवेरन भोवेरन डॉग्स के लिए देना सही नहीं होगा। इस वेबसाइट से मैंने लिया है, लेकिन वोवेरन उतना अच्छा नहीं है, लेकिन आप कारपे कारप्रोफेन दे सकते हैं, कैरोडिल नाम से आता है। तो यही था आज के ही हम लोगों का जो है डॉग के लिए प्राथमिक चिकित्सा का पहला एपिसोड। आगे इस तरह के एपिसोड्स और भी आएंगे। तो अगर इस वीडियो को आपने पसंद किया है तो उसे लाइक बटन ज़रूर से दबाएं, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।